सो, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत हमारे RG support boy YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप instagram पर fingerprint lock लगाना चाहते हो तो कैसे लॉक लगा सकते हो, वो आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं और ले चलता हूं अपने फ़ोन के स्क्रीन पर, वहां पर आप लोगों को अच्छे तरीके से समझा देता हूं। सो फ्रेंड्स, अगर आप लोग instagram पर fingerprint lock लगाना चाहते हो तो कैसे लगा सकते हो। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में आना है और यहाँ पर आने के बाद फिर यहाँ पर आप देख सकते हो fingerprint, फेस एंड पासवर्ड, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। सबसे पहले तो आपको fingerprint के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर जो आपका स्क्रीन लॉक है वो आप डाल दीजिए। उसके बाद इसको ओपन कर लीजिए और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो लिखा हुआ है प्राइवेसी एंड app इंक्रिप्शन, इसको ऑन करना है क्योंकि सबसे मेन सेटिंग यही है। अगर ये आपका ऑफ रहेगा तो क्या होगा कि आपका लॉक तो लग जाएगा बट fingerprint नहीं लगेगा अगर आपका ये ऑफ रहेगा तो आप इसको ऑन कर देना। ऑन करने के बाद अब आपको क्या करना वो समझिए। यहाँ पर प्राइवेसी एंड app इंक्रिप्शन के अंदर आपको आ जाना है और फिर आपको अपना जो है कि यहाँ पर पासवर्ड डालना है, प्राइवेसी पासवर्ड, फिर इसको ओपन करना है, ये ओपन हो जाएगा। फिर आपको app इंक्रिप्शन के ऊपर क्लिक करना है। अगर आपको app पर लॉक लगाना है यानी कि fingerprint lock लगाना है तो अगर आपको हाइड करना है तो यहाँ पर हाइड वाले पे क्लिक कर दीजिए। तो अभी हम क्लिक करते हैं app इंक्रिप्शन के ऊपर। उसके बाद यहाँ पर हम क्लिक करेंगे instagram को यहाँ पर, ठीक है। जैसे आप देखते हो ये रहा instagram, इसके सामने ये जो सेटिंग है इसको आपको यहाँ से ऑन कर देना है। जैसे आप ऑन कर देते हो उसके बाद अब इस पर जो कि fingerprint lock लग जाएगा, ठीक है। तो अभी हम चलिए इसको ओपन करने की कोशिश करते हैं और आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। अभी जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर स्क्रीन ब्लैक ब्लैक हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो है कि जैसे मैं fingerprint लगाऊंगा तो यहाँ पर fingerprint और पासवर्ड दोनों डालने का ऑप्शन आता है, तो यहाँ पर हम पासवर्ड से भी ओपन कर सकते हैं। तो इस वजह से यहाँ पर ये जो आ, मतलब पासवर्ड वगैरह डालते हैं जहाँ पर वहाँ का स्क्रीन रिकॉर्डिंग नहीं कर पाते क्योंकि ये सिक्योरिटी रीजन की वजह से रिकॉर्ड नहीं होता है। तो चलिए यहाँ पर मैं सबसे पहले इसको ओपन करता हूँ। तो अभी आपको ब्लैक ब्लैक दिख रहा होगा स्क्रीन पर, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे मैं अपना fingerprint lock लगाता हूँ और जैसे मेरा ये जो कि ओपन हो जाता है, आप यहाँ पर देख सकते हो जैसे मैंने fingerprint lock लगाया तो अभी ब्लैक स्क्रीन आया था, ठीक है। अगर मैं दोबारा से भी इसको ओपन करता हूँ तो आप देख सकते हो अभी तो ये ओपन हो रहा है मेरा, ये क्यों ओपन हो रहा है वो आप समझिए। यहाँ पर हमने जो इसका सेटिंग है वो कुछ इस तरीके से किया हुआ है। तो अभी चलिए इसको मैं यहाँ पर ओपन करता हूँ। आप यहाँ पर देखोगे app इंक्रिप्शन के अंदर आने के बाद यहाँ पर जो इसका जो लॉक टाइमिंग है वो एक मिनट का है, यानी कि जब अगर आप एक बार इसको ओपन कर लेते हो ऐप को, उसके बाद एक मिनट के बाद ये लॉक लगेगा। जब आप स्क्रीन अपना लॉक कर दोगे और ऐप जब क्लोज कर दोगे उसके एक मिनट के बाद लॉक लगेगा। और एक यहाँ पर है जो कि after the screen is locked और app is close, यानी कि अगर आप app क्लोज करते हो या फिर स्क्रीन अपना लॉक करते हो उसके बाद लॉक लग जाएगा। और यहाँ पर जो सबसे पहला ये है कि अगर आप अपना स्क्रीन लॉक करते हो उसके बाद ही लॉक लगेगा, बाकी को लॉक नहीं लगेगा अगर आप एक बार ओपन कर लेते हो instagram को, ठीक है। तो अभी हम चलिए यहाँ पर बीच वाला सिलेक्ट करते हैं और फिर आपको अच्छे से समझाते हैं। तो यहाँ पर अब मैं जैसे इंस्टा पे ओपन करता हूँ तो अभी ब्लैक स्क्रीन आ रहा होगा, ठीक है। तो अभी जैसे यहाँ से मैं इसको बंद कर देता हूँ, ये जो हमारा जो fingerprint lock है इसको हम यहाँ से हटाएंगे तो क्या होगा कि आपको बिल्कुल भी ब्लैक स्क्रीन नहीं आएगा, एकदम से एप्लीकेशन हमारा ओपन हो जाएगा। तो जैसे अभी आपको ब्लैक स्क्रीन आया था, जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा विदाउट एनी ब्लैक स्क्रीन एकदम से ये एप्लीकेशन ओपन होगा। आप देख सकते हो एकदम से ओपन हुआ, एक भी सेकंड का टाइम नहीं लगा है। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आपको वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ comment करके ज़रूर बताना।